सो, Flipkart के सभी sellers को अपने अकाउंट में GST वेरिफिकेशन का एरर आ रहा होगा और इस वेरिफिकेशन को कंप्लीट करने के बाद आपका जो स्टेटस है वो हमेशा वेरीफाइड होना चाहिए, ठीक है। और आप देख सकते हैं मैंने अपना एक अकाउंट लॉगिन किया है और ये स्टेटस आप वेरीफाइड हो गया है। और इसको कैसे करना है और इसको करने के बाद अगर कोई एरर आता है तो उसको कैसे रिजॉल्व करना चाहिए और ये एरर क्यों आ रहा है, हम आपको इस video में इस चीज़ की सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, ठीक है। तो चलिए मैं अपना एक सेलर अकाउंट लॉगिन कर लेती हूँ। देख आप देख सकते हैं सामने आपको ये एरर विजिबल हो रहा होगा। इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको साइड में देखेंगे आपको वेरीफाई नाउ का ऑप्शन आ रहा होगा, वहाँ पे क्लिक कीजिएगा। वेरीफाई को नाउ करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं GST वेरिफिकेशन का पोर्टल ओपन हो गया है, ठीक है। और सबसे पहली बात आप देखेंगे यहाँ पे स्टेट भी मेंशन है, GST नंबर भी मेंशन है और स्टेटस आपका पेंडिंग है, ठीक है। इसको कंप्लीट करने के लिए आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पे जाना होगा। रिक्वेस्ट ओटीपी पे जाने के बाद GST पोर्टल का आपका जो यूज़र आईडी है, ठीक है, आप उसको यहाँ पे मेंशन करेंगे। और वो इसलिए करेंगे क्योंकि flipkart इसलिए GST वेरिफिकेशन कर रहा है क्योंकि कोई सेलर एक ही GST से अपना दो या तीन अकाउंट हैंडल कर रहे हैं। तो इसी चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए जी flipkart ने GST वेरिफिकेशन का एरर लेके आया है अकाउंट में और इसको सभी sellers को वेरीफाइड करना होगा। तो चलिए जनरेट ओटीपी करते हैं। जनरेट ओटीपी करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ओ टी आपको मेंशन करना पड़ेगा। ओटीपी मेंशन करने के बाद आपका जो अकाउंट है वो आपको वेरीफाइड शो होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया, इस तरीके से वेरीफाइड शो होना चाहिए, तभी आपका GST अपडेट होगा। पर कभी-कभी क्या होता है ना, इसको अपडेट करते समय कोई एरर भी आता है, तो उस एरर के बारे में भी हम आपको बता देते हैं। तो ये एरर इसलिए आता है, हो सकता है आपने जो यूज़र आईडी वहाँ पे डाला हो वो रॉन्ग हो, ठीक है, या तो आपके GST का जो पोर्टल है उसमें आपने एपीआई का एक्सेस नो किया है। अगर आपने नो किया है तो उसको यस कर लीजिए। और, और अगर आपको हमारी वीडियो ये पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने सेलर अकाउंट में GST वेरिफिकेशन को कंप्लीट करें। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.